तो गाइस मोटो ने इस बार बहुत ही बेहतरीन सा डिवाइस निकाला था ना moto edge 40 neo, और इसका कंपैरिजन आप लोगों की डिमांड थी vivo t2 pro के साथ में। और भाई सबसे पहले तो मैं बता दूं कि vivo t2 pro ना इसके साथ में मैं iQOO Z7 Pro भी मैं रख सकता था, लेकिन हमने जब यहाँ पे vivo t2 pro को हमने जब iQOO Z7 Pro के साथ में कंपेरिजन किया तो हमें काफी डिफरेंसेस देखने को मिले थे। तो मैंने सोचा कि भाई उसका अलग से लेकर के कभी मैं आ जाऊंगा, लेकिन अभी क्योंकि आप लोगों की डिमांड थी सबसे ज्यादा vivo t2 pro के साथ में moto Edge 40 neo का कंपेरिजन करने की, तो भैया पेश खिदमत है। सबसे पहले तो भाई मैं आपको बता दूं दोनों ही फोन दिखने में बहुत ही ज्यादा बेहतरीन लगते हैं, और अगर आपने moto edge 40 neo ना प्लास्टिक वाले वर्जन में लिया तो भाई आपने बहुत ही बड़ी गलती कर दी है। इसका जो लेदर फिनिश वाला फैंटोन कलर आता है ना वो वाला आप ना लीजिए, बहुत ही ज्यादा सुंदर लगता है ये फोन बैक से। और ना ही सिर्फ ये सुंदर लगता है बैक से, बल्कि ये फोन सिंगल हैंड से आप यूज कर सकते हो भाई, एकदम बहुत ही ज्यादा कॉम्पैक्ट लगता है। और हाँ, पकड़ने में काफी ज्यादा स्लिपरी नहीं है। लेकिन वहीं पे vivo t2 pro जो है ना, हाथ में जब आप पकड़ते हैं तो थोड़ा सा यहाँ पे स्लिपरी है, बैक से यहाँ पे ग्लॉसी सा ग्लास का ना बैक देखने को ना मिलता है। तो आप चाहे कोई भी ना वर्जन ले, कोई भी वेरिएंट ले, इसका बैक में आपको ग्लासी बॉडी देखने को मिलती है। खैर इसके बाद में जैसे ही आप अगर फ्रंट से देखेंगे ना तो फ्रंट में समझ में आएगा कि भाई दोनों में ही यहाँ पे कर्व पैनल है। और हाँ, इसके अंदर आपको 6.5 इंच की डिस्प्ले देखने को मिलती है, इसमें 6.7 इंच की। साथ ही में मोटो के अंदर गाइस यहाँ पे स्टीरियो स्पीकर दिया हुआ है डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ में। वीवो के अंदर केवल सिंगल स्पीकर दिया हुआ है। लेकिन अगर आप देखेंगे कि भाई दोनों की साउंड क्वालिटी, तो हाँ भाई दोनों की साउंड क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी है, पर मोटो की क्योंकि यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ में आती है तो थोड़ी सी बेटर आती है। और एक चीज भाई आप लोगों को शॉकिंग होगी, यहाँ पे 170 ग्राम्स का ये वाला फोन है मोटो का, लेकिन इसमें 5000 एमएच की बैटरी है। और वीवो का फोन है 175 ग्राम्स का, मतलब 170 ग्राम 175 ग्राम्स, लेकिन 4600 एमएच की बैटरी। साथ ही में गाइस काफी सारे लोगों को शक था कि जो ये मोटो का डिवाइस है ना, रात भर में ऐसे रखने पे भी बैटरी ड्रेन हो रहा है। तो मैं आपको बता दूं, मैंने भाई 5G का सिम फिलहाल तो लगाया नहीं था, तो फिलहाल के लिए मेरे में तो एक भी परसेंट का बैटरी ड्रेन देखने को मिला नहीं। जब मैंने फोन को लॉक किया रात में और सुबह जब देखा तो भाई यहाँ पे कोई भी बैटरी ड्रेन देखने को नहीं मिला था। वहीं वीवो की अगर मैं बात करूँ तो वीवो में एज सच कोई बैटरी ड्रेन का इशू देखने को मिला नहीं है। और हाँ, जहां पे बात आती है हीटिंग की, तो फिलहाल हीटिंग का भी सेक्शन आगे आ रहा है, बीजीएमआई, उसकी मैं बात करूंगा बाद में, लेकिन उससे पहले आप लोगों को बता देता हूं इसके अंदर भर भर के फोर्टीन फाइव जी के बैंड मिलते हैं। और वहीं वीवो की बात करेंगे तो वीवो में केवल आपको दस फाइव जी के बैंड मिलते हैं और मोटो के अंदर I P sixty eight rating के साथ में आता है, मतलब पानी में सबमर्ज भी अगर हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन वीवो में केवल यहाँ पे स्प्लैशेस वगैरह को ही यहाँ पे ये मेंटेन कर सकता है, पानी में डूबा तो भाई खराब होने के चांसेस हैं। इवन गाइस दोनों में ही आपको Android 13 out of the box देखने को मिलता है और दोनों में ही कंपनी ने बोला है कि दो साल का एंड्रॉइड अपडेट तो आपको देंगे और तीन साल का सिक्योरिटी पैच अपडेट, तो उसमें तो भैया दोनों ही फोनों में कोई भी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगी। लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं, मोटो में आपको प्योर एंड्रॉइड एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। इनका कुछ का कुछ यहाँ पे जेस्चर्स वाले भी चीजें आती है, जैसे कि ऐसे आपने किया तो light off light on. Vivo में आपको जो है इनका फन टच ओएस देखने को मिलता है, इसमें कुछ अपनी कस्टमाइजेशन के साथ में आता है। मुझसे अगर पर्सनली पूछेंगे तो मुझे मोटो का जो सॉफ्टवेयर है वो ज़्यादा पसंद आता है। एंड इवन गाइज अगर ब्लोटवेयर एप्लीकेशंस की बात करेंगे तो वो मोटो में कंपेरेटिवली कम है वीवो के मुकाबले। साथ ही में गाइज काफी सारे लोग ऐसा मानते हैं कि जो डायमेंसिटी 7030 वाला प्रोसेसर जो मोटो में दिया हुआ है वो काफी ज्यादा आ, मतलब खराब है as compare to Dimensity 7200 बिकॉज ये वाला जो प्रोसेसर है ये फोर नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे है और ये वाला सिक्स नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे। तो भाई देखो ऑन पेपर अगर आप बात करेंगे तो हाँ हल्का सा ये हल्का पड़ता हुआ नजर आता है, लेकिन रियल लाइफ सिनेरियो में भाई मुझे बहुत ही डिफरेंट रिजल्ट मिले हैं। देखिए सबसे पहले तो आप एन टू टू बेंचमार्क के बारे में अगर आप देखेंगे, गीक बेंचमार्क देखेंगे, सी पी यू थ्रॉटलिंग देखेंगे, तो इन सब में आपको देखने को मिलेगा कि भाई वीवो ही ज़्यादा बेटर परफॉर्म करता है। लेकिन जहां पे बात आती है रियल लाइफ टेस्ट में, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे Kine master video rendering test की बात कर रहा हूं, उसके अंदर यहाँ पे मोटो थोड़ा सा बेटर परफॉर्म करके दिखाता है, ना ही सिर्फ ये बल्कि अगर वीडियो एक्सपोर्ट करने की बात करेंगे तो ज़्यादा बेहतरीन वीडियो एक्सपोर्ट के सपोर्ट आपको मोटो के अंदर देखने को मिलता है, जहां पे ये फोर के तक की वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकता है और ये केवल टू के तक की वीडियो को एक्सपोर्ट करता है। और ना ही सिर्फ ये, यहाँ पे जब मैंने वाईफाई का स्पीड टेस्ट किया था तो उसमें भी मोटो ही ज्यादा बेटर निकल के आ रहा था। एंड इवन गाइस जब मैंने ऐप ओपनिंग स्पीड टेस्ट किया ना तो उसमें एक चीज भाई मुझे शॉक करने वाली थी, मतलब इतना बेहतरीन सा प्रोसेसर है लेकिन फिर भी ऐप ओपनिंग में हर बार ही मैंने देखा है, हर एक बार मोटो ने ही सारी एप्लीकेशंस को पहले ओपन किया है, चाहे वो गेमिंग एप्लीकेशन हो, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो शॉपिंग एप्लीकेशन हो। अब ये सारी चीजें क्यों है पता नहीं। एक्चुअल में जो यार एनिमेशन आती है ना वीवो के अंदर, वो थोड़ी सी यहाँ पे लेट कर देता है ऐप को ओपन करने में, बस एक यही चीज है। और हाँ साथ ही में मैं बता दूं भाई, देखो कई लोग ऐसा मान रहे थे कि भाई मोटो में हीटिंग इश्यूज है, मुझे अभी तक मिले नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं अगर बताऊं तो मैंने बीजीएमआई खेला मोटो के अंदर भी एफपीएस मीटर के साथ में। अब आप लोग बोलेंगे एफपीएस में कैसा रन करता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले भैया आप लोगों को बता दूं, ये दोनों ही फोन मेरे द्वारा परचेज किए गए हैं, तो इसलिए ऑथेंटिक यहाँ पे कंपैरिजन लेकर के आ पा रहा हूँ। कंपनियां दी थी तो वो भाई पॉसिबल नहीं था, और परचेज करने में तो आपको पता ही है अपने पैसे लगते हैं, तो इसीलिए थोड़ा सा सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर आप करिएगा और कमेंट ज़रूर आप करिएगा कि आपको और कौन से कंपेरिजन चाहिए। आपका एक लाइक एक कमेंट यहाँ पे मेरी वीडियो को थोड़ा बूस्ट दे सकता है। एक्चुअल में अगर आप देखो भाई बीजीएमआई के लिए अगर स्पेसिफिकली अगर आप देखते हैं तो वीवो हल्का सा बेटर ही परफॉर्म करेगा मोटो से, क्योंकि लॉन्ग रन में अगर आप देखें तो भाई ऑब्वियस सी बात है, अगर ऑन पेपर भाई कोई प्रोसेसर बहुत ज़्यादा डिफरेंस लेकर के आ रहा है, अगर आप एन टू बेंचमार्क देखें पाँच लाख सात लाख, तो भाई यहाँ पे परफॉर्मेंस में भी लॉन्ग टर्म में आपको डिफरेंस देखने को मिलेंगे। लेकिन ये भाई डिपेंड करता है कि आपके लिए बीजीएमआई कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप यहाँ पे कैजुअल गेमर और डेली हल्का फुल्का खेलते हैं तो उतनी कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए भाई। मुझसे अगर आप पूछिए कि मैं जितना बीजीएमआई खेलता हूँ उसके लिए कौन सा डिवाइस बेस्ट मेरे लिए होगा, तो भाई मैं बोलूँगा दोनों में से कोई भी डिवाइस मुझे मिल जाए मुझे कोई इशू नहीं होगा। मैंने इसमें भी खेल करके देखा है। और हाँ यहाँ पे भी भाई जो एफपीएस रहा है ना, वो मैंने गेम बेंच एक एप्लीकेशन आती है उसके अंदर मैंने यहाँ पे एफपीएस रन किया था और एवरेज एफपीएस भाई सिक्सटी एफपीएस के आसपास में रहा है, वो भी नाइन्टी सिक्स परसेंट ऑफ टाइम्स। तो और क्या चाहिए भाई। तो ओवरऑल मैं भाई बोलूंगा कि बीजीएमआई का इसका एक गेम प्ले का रिव्यू अगर आप बोलेंगे तो मैं लेकर के आ जाऊंगा, लेकिन अभी के लिए तो मुझे काफी ठीक ठाक मालूम दे रहा है ये दोनों ही डिवाइस बीजीएमआई में। तो भाई इसके बाद अगर मैं कैमरे की बात कर लूं तो भैया मोटो के अंदर 50 मेगापिक्सल का ओआईएस वाला कैमरा मिलता है, वीवो के अंदर 64 मेगापिक्सल का ओआईएस वाला कैमरा मिलता है, वीवो में 2 मेगापिक्सल का एक एक्स्ट्रा कैमरा दिया हुआ है जिसका कोई मतलब नहीं बनता है, लेकिन मोटो के अंदर 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड का सेंसर दिया हुआ है। और वहीं पे फ्रंट कैमरा की बात करेंगे तो मोटो में बत्तीस मेगापिक्सल है और अगर वीवो की बात करेंगे तो फ्रंट में 16 मेगापिक्सल है। तो आखिरकार इन दोनों में से कैमरा किसका बेहतर है? देखिए मैंने यहाँ पे मल्टीपल फोटोज क्लिक करी है मोटो से भी और वीवो से भी। जो यहाँ पे जिस निकल के आया उसकी अगर मैं बात करूं तो मोटो की जो फोटोज हैं वो थोड़ी सी ना सेचुरेटेड होती हैं, जहां पे कलर बहुत ही ज्यादा बूस्ट होकर के निकल के आते हैं। तो अगर आप सोशल मीडिया पे अगर आपको फोटोज को पोस्ट करना है तो कुछ एडिट करने की जरूरत नहीं है, सिंपली आप मोटो से फोटो खींचिए और अपलोड मार दीजिए। लेकिन वहीं अगर आप वीवो को देखेंगे तो काफी ज्यादा नेचुरल यहाँ पे कलर को रखने की कोशिश करता है, काफी यहाँ पे क्लोज टू रियलिटी को यहाँ पे मेंटेन करने की कोशिश करता है वीवो। साथ ही में गाइज यहाँ पे हल्का सा कॉन्ट्रास्ट मुझे ज्यादा देखने को न मिला है मोटो के अंदर, जिसकी वजह से शार्पनेस थोड़ी सी फोटोज में बढ़ जाती है। तो ये कई लोगों को अच्छा भी लगता है, कई लोगों को अच्छा नहीं भी न लगता है, ये आपकी पर्सनल चॉइस होगी। कॉन्ट्रास्ट और सेचुरेशन ज्यादा होने की वजह से कई बार यहाँ पे कलर उतने ज्यादा ओरिजिनल निकलते नहीं है। जैसे मैंने आपको बोला नेचुरल अगर चाहिए तो आपको यही वाला लेना पड़ेगा, लेकिन आप में से कई लोग ये बोलेंगे अभी तो अपडेट के बाद में एक यहाँ पे एनहांस मोड और नेचुरल मोड में भी फोटोज को आप क्लिक कर सकते हैं। तो भाई देखिए ये वाली ना फोटोज में आप देखिए और मुझे बताइए कौन सी नेचुरल है और कौन सी एनहांस मोड है, कोई डिफरेंस ही नहीं है। और अगर बगल में मैंने यहाँ पे वीवो की फोटो रखी तो आपको डिफरेंस समझ में आएगा। तो भाई मेरी अगर माने तो भाई नेचुरल और एनहांस में मत आप जाएं। एंड इवन गाइस यहाँ पे दोनों में ही डायनेमिक रेंज काफी ज्यादा अच्छी मेंटेन रखने की कोशिश करता है बैक वाला कैमरा, किसी में भी एचडीआर में भी किसी में भी प्रॉब्लम नहीं आती है। खैर इसी के जस्ट बाद अगर मैं फ्रंट सेल्फी कैमरा की बात कर लूं तो फ्रंट सेल्फी कैमरा में ज्यादा डिटेल, ज्यादा शार्पनेस हर बार मुझे मोटो के फोन में देखने को मिली है। इस बार मोटो ने फ्रंट सेल्फी कैमरा से काफी ज्यादा अच्छा काम किया है। बस वही चीज है, हल्की सी ना सेचुरेशन ज्यादा रहती है बैक में, अगर कुछ प्लांट वगैरह है तो वहां पे ग्रीनरी ज्यादा आपको मालूम देगी। लेकिन गाइस इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि वीवो फ्रंट सेल्फी में अच्छी फोटोज को लेता नहीं है। मैं केवल और केवल बात कर रहा था डिटेलिंग की। डिटेलिंग आपको मोटो में थोड़ी सी बेटर देखने को मिलती है। वीवो भी काफी अच्छी डिटेल के साथ में फोटोज को कैप्चर करता है, स्किन टोन को काफी अच्छी तरीके से मेंटेन रखता है। अगर मैं बात कर लेता हूं वीडियो की क्वालिटी की, तो जो बैक कैमरा है ओआईएस के साथ में स्टेबलाइज रखता है दोनों ही स्मार्टफोन की वीडियोस को। लेकिन अगर फ्रंट सेल्फी में आप आ जाएंगे तो फ्रंट सेल्फी में मोटो भाई 4K वीडियो को रिकॉर्ड कर सकता है, पर वीवो यहाँ पे केवल 1080p के रिजोल्यूशन में ही वीडियो को रिकॉर्ड करता है। तो अगर आप सेल्फी वेल्फी के लिए अगर आप कोई फ़ोन परचेस करना चाह रहे हैं तो भाई इस प्राइस रेंज में यही एक ऐसा फ़ोन है जो कि फ्रंट में भी 4K वीडियो की क्वालिटी दे रहा है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। फिलहाल के लिए अभी मेरे लिए भैया मोटो ही ज़्यादा बेहतर निकल के आ रहा है as compare to Vivo in terms of price. Better value for money phone moto का ही है, वीवो का नहीं। थोड़ा सा एक्सपेंसिव है लेकिन भाई मोटो बहुत कुछ दे रहा है इस प्राइस रेंज में। तो भाई अगर भाई वीडियो पसंद आई हो तो आपको तो मैंने बता ही दिया कि भाई बहुत पैसे लगते हैं ये सारे वीडियोस को लेकर के आने में। तो प्लीज़ भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करना भूलना नहीं।